बाबा भोलेनात का ये रातृ कालिन रात्री में जागरण होता है जागरण करके लोग ढरी शिवका भजन करते हैं रुद्रा विशेक करते हैं रात्री भर कोई अर्चन करता है उनका तो जागरन करके चार प्रहर की पूजा होती है तो उसमें जो है विशेश करके रात्री के शमें हमको फलहार लेना चाहिए तो फलहार में कुट्टू का आटे का होना चाहिए और साबूदाने की खिचडी होनी चाहिए और क्या करते हैं फल फूल होना चाहिए मिठा होना और अगर उसमें सेनानमक अगर लेना चाता है तो इसค़पे पंसे अलौन रहना चाता है तो अब डोनों मेंसे कोई काम कर सकता है जबने